हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 360 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा 360 के बारे में। ये कहती है सदाचार की परिवीक्षा या भर्त्सना के पश्चात छोड़ देने की शक्ति। यानी कि छोड़ देने की शक्ति का मतलब क्या, मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति 21 साल से कम आयु का है और उसने जुर्माना हो इतना ही अपराध किया है या ऐसा अपराध किया है जो कि 7 वर्ष से कम के लिए दंडित किया जाना चाहिए, यानी कि 7 वर्ष तक के कारावास से दंडित किए जाने योग्य अपराध जिसने किया है, या कोई स्त्री है जिसने आजीवन कारावास या मृत्यु दंड से दंडित किए जाने वाले अपराध से कम अपराध किया है, तब ऐसे समय में, और वह अपराध पहला अपराध है। एक बात और ध्यान रखनी चाहिए कि वह मतलब आदतन अपराधी नहीं होना चाहिए, उसने ऐसे ऐसा पहली बार किया है, तब ऐसे समय में उसको सदाचरण की परि-, परिवीक्षा करने तक के लिए, मतलब कि यदि वो इस बात की गारंटी देता, दे देता है कि वो परिशांति कायम रखेगा और सदाचार बना के रखेगा, तब ऐसे समय में उस व्यक्ति को छोड़ा जा सकता है। एक बात तो ये, दूसरी बात ये कि इसमें लिखा है भर्त्सना के पश्चात छोड़े जाने की शक्ति, यानी कि किसी व्यक्ति ने ऐसा अपराध किया है जो 2 वर्ष से कम कारावास से दंडित किए जाने योग्य है या जुर्माने से दंडित किए जाने योग्य है, तब ऐसे समय में न्यायालय भर्त्सना के पश्चात भी ऐसे अपराधी को छोड़ सकता है। अ, कैसे छोड़ेगा? भर्त्सना मतलब क्या होता है? भर्त्सना मतलब डांट फटकार, यानी कि, अ, जो है न्यायालय उसको डांट फटकार करके भी छोड़ सकता है यदि उसका ऐसा पहला अपराध है तो। यही बात यहाँ पर समझाने की कोशिश की गई है। टॉपिक थोड़ा सा बड़ा है, बड़ा क्या है, जो कुछ इसमें लिखा हुआ है उसको यदि हम पढ़ेंगे तो थोड़ा सा टॉपिक बढ़ जाएगा। तो क्या लिखा हुआ है इस संबंध में हम पढ़ लेते हैं। समझ तो हमने लिया है कि इस टॉपिक में हमको क्या मिलने वाला है। क्या लिखा हुआ है, तो इसमें लिखा हुआ है कि जब कोई व्यक्ति जो 21 वर्ष से कम आयु का नहीं है, केवल जुर्माने से या 7 वर्ष से या उससे कम अवधि के कारावास से दंडित अपराध किए जाने के लिए दोष सिद्ध किया जाता है, अथवा जब कोई व्यक्ति जो 21 वर्ष से कम आयु का है या कोई स्त्री ऐसे अपराध के लिए जो मृत्युदंड या आजीवन कारावास से दंडनीय नहीं है दोष सिद्ध की जाती है, तो अपराधी के विरुद्ध कोई पूर्व दोष सिद्धि साबित नहीं हुई है, तब यदि उस न्यायालय को जिसके समक्ष उसे दोष सिद्ध किया गया है, अपराधी की आयु, शील या पूर्ववृत्त और जो उन परिस्थितियों में जिनमें अपराध किया गया है, यानी कि अपराध की परिस्थितियों को भी यहाँ पर देखने की बात कही गई है, यानी कि अपराध की परिस्थितियाँ ऐसी हैं जिनसे उसे छोड़ा जा सकता है, तब न्यायालय ऐसा कर सकता है। ध्यान में रखते हुए यह प्रतीत होता है, किसको? न्यायालय को। न्यायालय को यह प्रतीत होता है कि अपराधी को सदाचरण की परिवीक्षा पर छोड़ देना समीचीन है, तो न्यायालय उसे तुरंत कोई दंडादेश देने के बजाय निर्देश दे सकता है कि उसे प्रतिभूओं सहित, प्रतिभूओं मतलब जो गारंटर वगैरह होते हैं जो गारंटी देते हैं, यानी कि जो जमानत देते हैं, तो जो जमानतदारों के सहित या जमानतदारों के रहित उसके द्वारा यह बंध पत्र लिख देने पर छोड़ दिया जाए। क्या बंध पत्र लिख देने पर? कि वह तीन साल से अनधिक के लिए, यानी कि तीन साल तक के लिए जो है इतनी अवधि के दौरान जितनी की न्यायालय विनिर्दिष्ट करे, दो साल, ढाई साल, तीन साल से ज़्यादा नहीं, जो भी है, बुलाए जाने पर हाजिर होगा, यानी कि न्यायालय जब भी उसको बुलाएगा तब वह हाजिर हो जाएगा और दंडादेश पाएगा, यानी कि तब उसको दंडादेश दे देंगे। इस बीच परिशांति कायम रखेगा और सदाचार बना करके रखेगा, यानी कि किसी व्यक्ति से वह कोई किसी भी प्रकार का लड़ाई झगड़ा नहीं करेगा। इस प्रकार की बात यहाँ पर कही गई। एक बात और यहाँ पर कही गई कि यदि वह द्वितीय वर्ग मजिस्ट्रेट है तो वो क्या करे। द्वितीय वर्ग मजिस्ट्रेट क्या करेगा कि प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट को वो जानकारी भेज देगा कि भैया ऐसी ऐसी परिस्थितियां हैं तो क्या करना है आप देख लो। तो क्या है इसमें लिखा हुआ है ये हम पढ़ते हैं। परंतु जहां कोई प्रथम अपराधी किसी द्वितीय वर्ग मजिस्ट्रेट द्वारा जो उच्च न्यायालय द्वारा विशेषतः सशक्त नहीं किया गया है, यानी कि इस बारे में यदि किसी न्यायालय को सशक्त कर दिया गया तो बात अलग है, लेकिन यदि उच्च न्यायालय के द्वारा यानी कि हाई कोर्ट के द्वारा उसको सशक्त नहीं किया गया है, दोष सिद्ध किया जाता है और मजिस्ट्रेट की यह राय है कि इस धारा द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग किया जाना चाहिए, वहां वह उस भाव की अपनी राय अभिलिखित करेगा और प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट को वह कार्रवाई निवेदित करेगा, प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट को कार्रवाई के लिए भेज देगा और उस अभियुक्त को उस मजिस्ट्रेट के पास भेजेगा अथवा उसकी उस मजिस्ट्रेट के समक्ष हाजिरी के लिए जमानत देगा, जमानत लेगा और वह मजिस्ट्रेट उस मामले का निपटारा उपधारा दो में उपबंधित रीति से करेगा। उपधारा दो कौन सी, जो अभी हम पढ़ने वाले हैं वो वाली। तो धारा दो के अंतर्गत जो है, उपधारा दो के अंतर्गत जो है वह कार्रवाई करेगा। कौन कार्रवाई करेगा? प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट। किस प्रकार से कार्रवाई करेगा? वैसे ही कार्रवाई करेगा जैसे कि मामला उसके द्वारा ही सुना गया है, इस प्रकार की कार्रवाई करेगा।
और फिर चाहे तो वो किसी व्यक्ति को जेल भी भेज सकता है, और यदि वो चाहे तो सदाचरण की परिवीक्षा पर भी ऐसे व्यक्ति को छोड़ सकता है। यानी कि प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट के ऊपर डिपेंड हो जाता है कि फिर वो क्या करे। पॉइंट नंबर दो को भी हम पढ़ लेते हैं ना, प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट क्या कहता है, मतलब उसको क्या करना चाहिए। तो पॉइंट नंबर दो ये कहता है कि जहां कोई कार्रवाई प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट को उपधारा एक द्वारा उपबंधित रूप से निवेदित की गई है, वहां ऐसा मजिस्ट्रेट उस पर ऐसा दंडादेश या आदेश दे सकता है जैसा कि जैसा कि यदि मामला मूलतः उसके द्वारा सुना गया होता तो वह देता, और यदि वह किसी प्रश्न पर अतिरिक्त जांच या अतिरिक्त साक्ष्य आवश्यक समझता है तो वह स्वयं ऐसी जांच कर सकता है या ऐसी साक्ष्य ले सकता है, अथवा ऐसी जांच किए जाने पर ऐसे साक्ष्य लिए जाने का निर्देश दे सकता है। यानी कि प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट चाहे तो वो जांच दोबारा से भी करवा सकता है, है ना, और मामले को ऐसे सुन सकता है जैसे कोई उसके समक्ष मूलतः उसके समक्ष ही लाया गया था मामला, इस प्रकार। पॉइंट नंबर तीन क्या कहता है? पॉइंट नंबर तीन कहता है कि किसी ऐसी दशा में जिसमें कोई व्यक्ति चोरी, किसी भवन में चोरी, बेईमानी, दुर्विनियोग, छल या भार, भारतीय दंड संहिता 1860 के अधीन दो वर्ष से अनधिक कारावास से दंडनीय किसी अपराध के लिए या केवल जुर्माने के लिए अपराध के लिए दोष सिद्ध किया जाता है। कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको दो वर्ष से कम का ही जो है जुर्माना हुआ है, दो वर्ष से कम की कारावास की सजा हुई है या अकेला जुर्माना हुआ है, उसके विरुद्ध कोई दोष सिद्धि साबित नहीं की गई है। यदि न्यायालय जिसके समक्ष ऐसी दोष सिद्ध किया जाता है, मैंने पूर्व दोष सिद्धि नहीं है, मतलब पहले उसने कोई अपराध नहीं किया है, वह आदतन अपराधी नहीं है, और इस अपराध में उसको दोष सिद्ध किया गया है जिसमें दो साल से कम की कम की कारावास की सजा दी गई है, ठीक समझे तो वह अपराधी की आयु, शील, पूर्वव्रत या शारीरिक या मानसिक दशा को और अपराध की तुच्छ प्रकृति को या किन्हीं परिसीमनकारी परिस्थितियों में जिनमें वह अपराध किया गया था ध्यान में रखते हुए उसे कोई दंडादेश देने के बजाय सम्यक भर्त्सना के पश्चात छोड़ सकता है। भर्त्सना मतलब क्या? भर्त्सना मतलब कि उसको डांट कर, डांट फटकार करके कि भैया ऐसा अपराध आप बाद में नहीं करोगे और ये क्या कर दिया, ये क्यों कर दिया, इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। भर्त्सना मतलब डांटना फटकारना, इस प्रकार से न्यायालय के द्वारा सम्यक भर्त्सना के पश्चात उसको छोड़ सकता है। पॉइंट नंबर चार कहता है कि इस धारा के अधीन आदेश किसी अपील न्यायालय या उच्च न्यायालय द्वारा या सेशन न्यायालय द्वारा भी किया जा सकेगा।
जब वह अपनी पुनरीक्षण शक्तियों का प्रयोग कर रहा हो, यानी कि निगरानी की शक्तियों का, पुनरीक्षण शक्तियों का प्रयोग जब न्यायालय द्वारा किया जा रहा है तब भी वह इस धारा के अंतर्गत कार्रवाई कर सकता है, इस धारा के अंतर्गत दी गई शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। पॉइंट नंबर पाँच कहता है कि जब किसी अपराध के बारे में इस धारा के अधीन आदेश किया जाता है तब उच्च न्यायालय या सेशन न्यायालय या उस दशा में जब उस न्यायालय में अपील करने का अधिकार है, अपील किए जाने पर या अपनी पुनरीक्षण शक्तियों का प्रयोग करते हुए ऐसे आदेश को अपास्त कर सकता है और ऐसे अपराधी को उसके बदले में विधि के अनुसार दंडादेश दे सकता है। यानी कि यदि न्यायालय ने ऐसा आदेश कर दिया है कि सम्यक भर्त्सना पर छोड़ दिया है या सदाचरण की परिवीक्षा पर किसी व्यक्ति को छोड़ दिया है, तब ऐसे समय में जो है ऐसे आदेश को अपास्त करने की जो शक्ति है वो अपीली न्यायालय को है और दंडादेश देने की शक्ति भी अपीली न्यायालय को है। लेकिन अपीली न्यायालय उससे ज़्यादा दंड नहीं दे सकता है जितना कि निचले न्यायालय द्वारा दिया गया था, उससे दंड को बढ़ाएगा नहीं, हाँ घटा सकता है। तो इसमें लिखा है ना, परंतु उच्च न्यायालय या सेशन न्यायालय इस उपधारा के अधीन उस दंड से अधिक दंड न देगा और जो उस जो उस न्यायालय द्वारा दिया जा सकता था जिसके द्वारा अपराधी को दोष सिद्ध किया जाता था, किया गया था, यानी जिसको अप, जिस अपराधी को दोष सिद्ध किया गया था पूर्व न्यायालय के द्वारा, निचले न्यायालय के द्वारा, उससे ज़्यादा दंड नहीं दिया जा सकता। पॉइंट नंबर छः कहता है कि धारा 121, धारा 124 और धारा 343, 373 के उपबंध इस धारा के उपबंधों के अनुसरण में पेश किए गए प्रतिभूओं यानी कि जमानतदारों के बारे में तब जहाँ तक हो लागू होंगे। यानी कि जमानतदारों के बारे में यहाँ पर यह भी बात बता दी गई। पॉइंट नंबर सात कहता है कि किसी अपराधी के उपधारा एक के अधीन छोड़ दिए जाने के का निर्देश देने के पूर्व न्यायालय अपना समाधान कर लेगा कि उस अपराधी का या उसके प्रतिभू का, प्रतिभू यानी जमानतदार का, यदि कोई जमानतदार है तो कोई नियत वास या स्थान या नियमित उपजीविका उस स्थान में है जिसके संबंध में न्यायालय कार्य करता है या जिसमें अपराधी को उस अवधि के दौरान रहना संभाव्य है जो शर्तों का पालन करने के लिए उल्लेखित की गई है। यानी कि न्यायालय जो है धारा एक के उपधारा एक के अंतर्गत आदेश देने के पूर्व उसके निवास स्थान की जानकारी ले लेगा, उसकी उपजीविका यानी कि वो काम क्या करता है, काम धंधे के बारे में जानकारी ले लेगा और स्थायी निवास के बारे में जानकारी ले लेगा कि भैया फलानी जगह पर व्यक्ति मिलेगा या भविष्य में जहां वो रहने वाला है उससे संबंधित जानकारी ले लेगा।
पॉइंट नंबर आठ कहता है कि यदि उस न्यायालय का जिसमें अपराधी को दोष सिद्ध किया गया है या उस न्यायालय का जो अपराधी के संबंध में उसके मूल अपराध के बारे में कार्रवाई कर सकता था, समाधान हो जाता है कि अपराधी उसके मुचलके की शर्तों में से किसी का पालन करने के लिए असफल रहा है, तो उसे पकड़े जाने के लिए वारंट जारी कर सकता है। कौन कर सकता है ऐसा? जिस जिस न्यायालय के द्वारा उसको सम्यक परिवीक्षा पर छोड़ दिया गया था, सदाचरण की परिवीक्षा पर छोड़ दिया गया था और उसने इस प्रकार का पालन नहीं किया है, तो फिर वो वारंट के माध्यम से गिरफ्तार करवा सकता है न्यायालय। यानी कि मुचलके की शर्तों का यदि पालन नहीं किया गया है तो फिर ऐसे समय में न्यायालय जो है उस व्यक्ति को वारंट जारी करके बुलवा सकता है। पॉइंट नंबर नौ कहता है कि जब किसी अपराधी को ऐसे वारंट के वारंट पर पकड़ा जाता है तो वह वारंट जारी करने वाले मजिस्ट्रेट के समक्ष तत्काल लाया जाएगा और वह न्यायालय या तो तब तक के लिए उसे परि अभिरक्षा अभिरक्षा में रखे जाने के लिए प्रतिप्रेषित कर सकता है जब तक कि मामले की सुनवाई ना हो। यानी कि जब तक मामले की सुनवाई ना हो तब तक वो उसको जेल में भेज सकता है। इस शर्त पर कि दंडादेश के लिए हाजिर होगा, पर्याप्त प्रतिभूति लेकर जमानत मंजूर कर सकता है और ऐसे न्यायालय मामले की सुनवाई के पश्चात दंडादेश दे सकता है। यानी कि जमानतदार के आधार पर भी उसको छोड़ सकता है और जो है जेल भी भेज सकता है। ये न्यायालय के विवेक के ऊपर डिपेंड कर सकता है कब तक के लिए, जब तक कि वो दंडादेश ना दे देता। पॉइंट नंबर दस कहता है कि इस धारा की कोई बात अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन या बाल अधिनियम 1960 या किशोर अधिनियम के उपचार, प्रशिक्षण या सुधार से संबंधित तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि के उपबंधों पर प्रभाव न डालेंगे। यानी कि ये जो ये धारा जो है 360 जो धारा है, ये जो है किशोर अधिनियम पर या परिवीक्षा अधिनियम या इससे संबंधित जो मैंने बताया बाल अधिनियम से संबंधित जो भी होंगे उस पर जो है प्रभाव नहीं डालेंगे। ये भी यहाँ पर बता दिया गया तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के अधीन, यानी कि उस समय में जो कानून चल रहा हो उसके अंतर्गत। किस समय में भैया? अरे भैया ये 1973 में लिख दी गई है, CRPC 1973 में लिख दी गई, अभी 2022 चल रहा है, तो 1973 से 2022 तक लगभग लगभग 50 साल हो गए, 50 साल से भी ज़्यादा हो गए। तब ऐसे समय में आज कोई नई विधि बना दी जाए तो इसलिए ये इसमें लिख दिया गया कि तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के अधीन, यानी कि उस समय जो विधि चल रही हो, तो आज कोई यदि विधि चल रही हो तो उस पर कोई प्रभाव इसका नहीं होगा, यहाँ पर यह भी लिख दिया गया। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrPC की धारा 360 के बारे में। यदि आप CrPC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrPC का अगला वीडियो भी मिलेगा। CrPC, आईपीसी और भारतीय संविधान से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।